लक्सर छेत्र में सेकडो युवाओ के आर्मी में भरती होने के अर्मानों पर स्वास्ते मैंकमी की लापरवाही से पानी फिरता नजर आ रहा है बतादे प्रदेश के धार्चूला में 25 मैं से आर्मी की भरती शुरू हो रही है जिसमें लक्षर छेत्र के सैकडो युवाओ ने इस भरती के लिए आवेदन किये हुए हैं आर्मी भरती की प्रकरिया में हिस्सा लेने के लिए युवाओ को मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट की जरुरत है लेकिन एन समय पर युवाओ के फिटनेस सर्टिफिकेट नाम बनने से उनके सामने दिक्कते खड़ियो गई हैं इस पर युवाओ ने कहा कि वे सर्टिफिकेट बनवाने के लिए पिछले कई दिनों से सरकारी इस्पतालों के चकर काट रहे हैं इस दोरान उन्होंने आरोफ लगाया है कि स्वास्ति मैकमे के अधिकारी करमचारी उनके सर्टिफिकेट जारी करने के बजाए उन्हें इधर उधर की बाते बता कर टरका रहे हैं उन्होंने कहा कि समय बहुत कम बचा है उन्हें कई सो किलोमेटर धार चुला जाना है और अभी तक सर्टिपिकेट नहीं बन सके ऐसे में उनका आर्मी में भड़ती होने के समने पर गिरहन लगता नजर आ रहा है उदर इस बावात स्वास्ति विभाग के अधिकारी कुछ भी क्याने को तयार नहीं है कि अधिकर सर्टिपिकेट बनावाने के लिए आपे रोग तो हमारी कोई सुन रहे हैं और हमें वहां प्याना दे दुरिया टाइम बहुत कम बचा है हमारे पास आर्मी बढ़ती है तार्चुला में और हम लगभग 15 लड़का हैं आपर लगभग च हो और हम यहां पर आएकर आज डॉक्टर भी साब ने